दोस्तों, बिहार सरकार की ओर से एक नई योजना की शुरुआत की गई है, जिस योजना का नाम है startup पॉलिसी। आपको बता दें ये startup policy क्या है, कैसे इसके तहत आपको 10 लाख रुपए मिलता है, ये भी हम आपको बताएंगे। और साथ ही ये जो पैसा मिलेगा कब तक आपको चुकाने पड़ेगी, क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगी, कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, जिसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो थोड़ा सा लेट प्रोवाइड कर रहे हैं क्योंकि हम अपने स्टूडियो पे नहीं थे, बाहर थे, इस कारण से वीडियो थोड़ा सा लेट दे रहे हैं, लेकिन कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही आवेदन करके भी आपको दिखाएंगे कि कैसे आवेदन करेंगे। सबसे पहले समझ लेते हैं कि जो बिहार सरकार ये नई पॉलिसी लाई है, ये नई योजना लाई है, ये योजना का उद्देश्य क्या है। आपको बता दें बिहार में बहुत सारे ऐसे युवाएं हैं जिनके पास बिजनेस से जुड़ा बहुत सारे आइडिया है उनके पास, लेकिन वो उस आइडिया पे काम इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि आपको पता होगा किसी भी बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको पैसा की आवश्यकता पड़ती है। अगर छोटा-मोटा बिजनेस करते तो उससे आप कुछ बड़ा नहीं कर पाते हैं, लेकिन अगर आपके पास बढ़िया आइडिया है और आपके पास पैसा नहीं है तो सरकार आपको 10 लाख रुपए तक आपको देगी। बदले में आपको ये जो 10 लाख रुपए है ये आपको 10 सालों तक बिना ब्याज का मिलेगा। 10 साल तक आप इसको यूज कर पाएंगे और 10 साल बाद अगर आप चुकाएंगे तो ये आपको कोई ब्याज नहीं देना होगा। उसके बाद अगर आप देंगे तो इसके लिए आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। आपको बता दें इसमें सभी प्रकार के जो कैंडिडेट है आवेदन कर पाएंगे जिसके पास कोई भी बिजनेस से जुड़ा एक नई आइडिया है, जिससे उसको लगता है कि ये बिजनेस अगर किया जा सकता है तो आपको मुनाफा होगा ही, साथ ही बहुत सारे लोगों को रोजगार भी मिलेगा, साथ ही इससे सरकार का भी बेनिफिट होगा। तो सरकार आपको उसमें से आपको चिन्हित करेगी। अगर उसमें आपका आइडिया पाया जाता है, अच्छा आइडिया, तो सरकार आपको चुनकर आपको पैसा देगी 10 लाख रुपए। आप कैसे इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, कौन-कौन से कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, जिसकी पूरी जानकारी हम अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर चल के बताते हैं ताकि आपको और भी जानकारी डिटेल में समझ में आ पाए। और साथ ही आवेदन करके भी आपको दिखाते हैं ताकि अगर आप चाहते हैं आवेदन करना तो किस प्रकार इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो एक लाइक करिए, साथ ही चैनल को Subscribe करिए, आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी। साथ ही अभी तक आपने Telegram Group से ज्वाइन नहीं करा है तो जाकर ज्वाइन करिए, जहां पे सारी अपडेट आपको मिलती रहेगी। साथ ही आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जहां भी आप अपनी समस्याओं को आप हमें डीएम कर सकते हैं, जहां पे सारी समस्या का हम आपको समाधान करेंगे। चलते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर और पूरी जानकारी डिटेल में समझाते हैं।
इस योजना के बारे में अधिक जानने के लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप में जो भी ब्राउज़र है उसे ओपन करें, गूगल में सर्च करें online update S T M dot in. आप इस Website पे आएंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे, सरकारी योजना में देखेंगे Bihar startup policy online apply, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक आर्टिकल खुलेगा जिसमें सारी जानकारी को समझा दी गई है। आप आकर सारी जानकारी को रीड कर सकते हैं। आपको बता दें ये जो स्टार्टअप योजना है, इस योजना का जो उद्देश्य है कि वैसे युवा है जिनके पास कोई एक आइडिया है वो इस पर काम करे, जिनको सरकार 10 लाख रुपए तक जो ब्याज पैसा है वो देगी बिना ब्याज दर पे, जो कि 10 सालों के लिए कोई ब्याज आपको नहीं लगेगा। इसके लिए योग्यता होगी जो कि बिहार के अस्थायी निवासी होना चाहिए, युवा के पास कोई रोजगार से जुड़े आइडिया होनी चाहिए, या जिनके पास रोजगार है वो भी अप्लाई कर पाएंगे। ये जिनका जो रोजगार अगर मान लीजिए वो पहले से कर रहे हैं, वो किसी संस्था से प्राइ पार्टनरशिप है या उनका खुद का है या प्राइवेट लिमिटेड है, फिर भी अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन 10 साल से अधिक जो वो संस्था है रजिस्टर्ड नहीं होना चाहिए, साथ ही 1 करोड़ से अधिक का टर्नओवर नहीं होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। अगर आपके पास कोई इस प्रकार का बिजनेस नहीं है, आप बिल्कुल फ्रेश है, फिर भी आप अप्लाई कर पाएंगे, जिसके सारे दस्तावेजें बताई गई, क्या क्या लगेगा, क्या फ़ायदे होंगे, कैसे अप्लाई करेंगे, सारी जानकारी आप पढ़ सकते हैं। डायरेक्ट आप Online अप्लाई करने का आपको लिंक प्रोवाइड कर दी गई, आप उस पर भी क्लिक कर सकते हैं, या नहीं तो ऑफिशियल जो Website का लिंक दिया गया है आप इस पर भी आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे जो आ, इसका नया Website लॉन्च किया गया है, welcome to startup Bihar 2022। जब नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे बताया गया कि सबसे पहले आपको इसके लिए स्टार्टअप रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद यहाँ सारी स्टेप आपको की जाएगी, तब जाकर आपको ये पैसा आपको मिलेगी। अब अप्लाई करने के लिए डायरेक्ट आपको Online अप्लाई का हमने लिंक दिया है रजिस्ट्रेशन करने का, इस पर क्लिक करिएगा, सारा इसका जो गाइडलाइन है वो आपके सामने खुल कर आएगा। आप हिंदी इंग्लिश दोनों फॉर्मेट में इसका जो गाइडलाइन है आप डाउनलोड करके इसको रीड कर सकते हैं। यहाँ पे टर्म्स को एक्सेप्ट करें, I accept and जो प्रोसीड का ऑप्शन है जिस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखेंगे कुछ टर्म एंड कंडीशन है, कुछ गाइडलाइन आपको बतानी है। फर्स्ट ऑप्शन में आपसे पूछा जा रहा है जो आपका कंपनी है वो बिहार में रजिस्टर्ड है, तो आप इसनो में बता सकते हैं। हमने क्लियर किया, पहले भी समझाया कि जिनका अगर पहले से कोई संस्था चल रहा है या कोई कंपनी चल रहा है जो बिहार में रजिस्टर्ड है, जो 10 साल से अधिक हो चुका है, तो वो उसको इस, ये बेनिफिट नहीं मिलेगा। लेकिन जिनका नया है वो बिल्कुल ऐस करके आप अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप फ्रेश है नहीं है आपके पास तो यहाँ पे नो वाले पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का फॉर्म खुलेगा। सबसे पहले आपको first name, middle name, last name डालना है, साथ ही आपका जो स्टार्टअप है उसका क्या नाम है, तो ये नाम देखिए डालना ज़रूरी नहीं है। अगर आप स्टार्टअप को शुरुआत कर चुके हैं तो नाम होगा तो नाम डालिए। अगर आपने अभी तक स्टार्टअप शुरुआत नहीं किया तो अभी ये आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालेंगे, साथ ही आप अपना आधार नंबर डालेंगे। फिर एक ऑप्शन मिलता है गेट ओटीपी, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी नंबर आधार से लिंक होगा जिस पे एक ओटीपी भेजा जाएगा उस ओटीपी को डालेंगे। सबमिट ओटीपी का जो ऑप्शन मिलता है जिस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको ईमेल आईडी आपको डालना है, जो ईमेल आईडी अभी आपने डाला है, जो पासवर्ड आपने बनाया है, पासवर्ड तो बनाया नहीं होगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है फॉरगेट पासवर्ड, आप पासवर्ड को फॉरगेट भी कर सकते हैं। फिर उस पासवर्ड को डालिएगा, फिर साइन इन वाले पे आप क्लिक करेंगे। जो ईमेल आईडी देंगे उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालेंगे या मोबाइल पे भी जाएगा उसको भी डाल सकते हैं। पासवर्ड डालेंगे, वही पासवर्ड को कंफर्म करेंगे, सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका पासवर्ड सक्सेसफुल रीसेट होता है, उस पासवर्ड को डालकर साइन इन पे क्लिक करेंगे। कुछ डिटेल आपका पहले से फिलअप रहेगा, उसको छोड़ना है, आगे बढ़ना है। यहाँ पे पैन नंबर आपसे पूछा जा रहा है, अगर है तो डाल सकते हैं। आपने जो भी स्टार्टअप शुरुआत किया है या करना चाह रहा है उसका कोई Website है, उसका यूआरएल यहाँ पर डालेंगे। गार्जियन के तौर पे जिनका भी नाम आपको देना है, जैसे फादर या गार्जियन के तौर पे जिनका नाम देना है वो उसको डालेंगे। साथ ही डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर मिल जाता है। आप सिंपली यहाँ से क्या करेंगे, ईयर के लिए आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे ऊपर में आपको ईयर आ जाएगा। आप यहाँ से जो भी आपका ईयर होगा सिलेक्ट करिएगा, जो भी मंथ होगा सिलेक्ट करिएगा, जो भी डेट होगा इस प्रकार डालना है। आपका जो भी क्वालिफिकेशन होगा, जहाँ तक आप पढ़े होंगे उसकी जो भी जानकारी है आप यहाँ पे बता सकते हैं कि आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं। इसमें से अगर क्वालिफिकेशन आपका इस अनुसार नहीं है तो अदर पे क्लिक करके भी आप आगे बढ़ सकते हैं। तो जैसा क्वालिफिकेशन हो उस अकॉर्डिंग जानकारी को फिलअप करें। साथ ही यहाँ पे आपका जो भी एड्रेस होगा एड्रेस लिखना है, जैसे विलेज, पोस्ट, पुलिस स्टेशन इतना डालना है। फिर नीचे आना है, आपका जो भी स्टेट होगा स्टेट आपको सेलेक्ट करना है। साथ ही जो भी डिस्ट्रिक्ट आपका होगा यहाँ पे लिस्ट आता है उसको सेलेक्ट करिएगा। जो भी आपका सिटी होगा सिंपली क्या करना है, सिटी को भी सेलेक्ट कर देना है, पिन कोड को डालना है। साथ ही आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे, मेल फीमेल दोनों आवेदन कर सकते हैं। रिलीजन बताना है किस धर्म से आते हैं वो, उसके बाद जो भी कैटेगरी आपका होगा वो बताएंगे। उसके बाद जो भी आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होगा या जो भी एक्सपीरियंस होगा उसका भी सर्टिफिकेट आप लगा सकते हैं। तो जो होगा आप यहाँ पे अपलोड करिएगा। अगर आपके पास एजुकेशनल सर्टिफिकेट और वर्क एक्सपीरियंस भी है तो दोनों को एक ही में अपलोड करके यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ ये जो कास्ट सर्टिफिकेट है ये उनको लगाना है जो जनरल से नहीं आते हैं, जैसे बीसी, एससी, एसटी वाले जो है उनको लगाना है। पैन कार्ड का जो डिटेल है वो आप लगा सकते हैं, अवेलेबल है तो। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है फ़ोटो अपलोड करने का, उसको अपलोड करेंगे। फिर एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है एंट्री वेन्यू यहाँ पे आपको क्लिक करना है, जो भी कंपनी एडवेंचर है उसका डिटेल आपको डालना है। जैसे कंपनी का जो डी पी आई आई टी जो रजिस्ट्रेशन नंबर है अगर है तो आप डाल सकते हैं, अन्यथा छोड़ सकते हैं। वो सर्टिफिकेट अवेलेबल है तो आप डाल सकते हैं, अन्यथा छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको I agree करना है, फिर आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे जो भी आपका स्टार्टअप है उनका इनोवेशन किस प्रकार है, दो ऑप्शन है, एक है टेक्नोलॉजी इनोवेशन और बिजनेस मॉडल इनोवेशन है। तो जिस भी प्रकार का आपका स्टार्टअप है वो आप बताएंगे। करेंट स्टेज आपको बताना है, करेंट स्टेज आपको पूछा जा रहा है तो यहाँ पे जिस भी प्रकार का होगा, जैसे हमारे पास एक आइडियाज है तो हम आइडिया सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे देखेंगे आपसे बोला जा रहा है कि किस प्रकार का आप सर्विस प्रोवाइड करेंगे। तो आप यहाँ पे काफ़ी लंबा चौड़ा लिस्ट है, आप जिस भी प्रकार का काम करना चाहते हैं उस प्रकार का आप बता सकते हैं। उसके बाद नीचे जब देखेंगे इंडस्ट्री ऑफ स्टार्टअप है, जहाँ पे भी आपको बतानी है, तो काफ़ी लंबा चौड़ा लिस्ट है। आप जिस भी अनुसार का आपका होगा आप अपने अकॉर्डिंग जो है जानकारी को बताएंगे। जैसे यहाँ पे हम लिस्ट में देख लेते हैं, जैसे यहाँ पे हमने बताया। उसके बाद जो सेक्टर है किस प्रकार का है, जैसे कोचिंग सेक्टर है, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी है, स्किल डेवलपमेंट है, तो आप किस प्रकार का काम करना चाहते हैं वो उसकी भी जानकारी बताएंगे। साथ ही एक ऑप्शन मिलता है आपको यहाँ पे सबमिट का, आप सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। अब जैसे जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो नेक्स्ट डिटेल आपका फाउंडर डिटेल आता है। अब यहाँ पे देखिए, हो सकता है जो आप स्टार्टअप करना चाहते हैं उसमें एक से अधिक फाउंडर हो सकता है, तो जिसकी जानकारी आप बताएंगे, जो भी फाउंडर होंगे उनका डिटेल आपको ऐड करना होगा। एक ऑप्शन मिलता है ऐड फाउंडर, आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो उनका जो भी नाम होगा, नाम डालना है, उनका आधार नंबर और आधार कार्ड को अपलोड करना है, पैन कार्ड नंबर और पैन कार्ड को अपलोड करना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है। साथ ही अगर किसी भी जगह पे उन्होंने काम किया है तो उनका एक्सपीरियंस अगर होगा तो बताएंगे, साथ ही उनका क्या क्वालिफिकेशन है वो बताएंगे, कैटेगरी बताएंगे, जेंडर बताएंगे, अगर वो डिसेबिलिटी है, विकलांग है तो वो बताएंगे। फिर सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार वो ऐड हो जाएगा। अगर मान लीजिए एक से अधिक अगर उनका फाउंडर है तो यहाँ पे ऐड फाउंडर पे क्लिक करके इसको भी ऐड करेंगे, फिर सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे तो ये डिटेल भी आपका ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे concept and idea of startup है, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको उसके बारे में कुछ जानकारी बतानी होगी। अब जैसे 200 वर्ड में आपको इनोवेशन देना है, आपको बताना है आप अपने लैंग्वेज में, जैसे हिंदी इंग्लिश में भी आप बता सकते हैं, उसके बारे में पूरा डिफाइन करके आप यहाँ पे बता देंगे। नीचे जब आप आएंगे, अगर इस सब में आपको समस्या होती है तो ये आप बता भी सकते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ जानकारी आपको डालना है, जैसे जहाँ स्टार्ट लगा है वो तो डालना ही है। नीचे देखेंगे आपको एक वीडियो अपलोड करना होगा, कम से कम 2 मिनट का होगा, जिसका ड्यूरेशन उसको आपको अपलोड करना होगा, जो कि आपके बिजनेस आइडिया स्टार्टअप से जुड़ा होगा, जिसको अपलोड करेंगे। फिर एक ऑप्शन आपको मिलता है सबमिट का, आप सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे तो ये सभी जानकारी आपका सेव होगा। उसके बाद जो भी जानकारी आपने डाला है उसका यहाँ से आप रिव्यू करेंगे, रिव्यू फॉर्म वाले पे क्लिक करेंगे। आप चाहे तो इसका प्रिंट भी आप ले सकते हैं। अगर सारा डिटेल सही है तो नीचे में एक ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू नेक्स्ट का, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका डिक्लेरेशन आएगा, यहाँ पे टिक आउट करना है। पहले इसका जो भी नाम होगा आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे और नीचे में देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है फाइनल सबमिट का, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद उसका प्रिंट ले लेंगे। तो ये जो सरकार की योजना है स्टार्टअप बिहार 2022 का, इसमें आपको क्या करना है, ऑनलाइन करके ही आपको छोड़ना है। आगे की जो भी प्रक्रिया है वेरिफिकेशन किया जाएगा। वेरिफिकेशन होने के बाद सीड फंड के तहत आपको 10 लाख रुपए इसमें दिए जाते हैं ताकि आप अपने बिजनेस को स्टार्टअप कर सकें। बिजनेस में आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपको कहीं भी बाधाएं आती है तो यहाँ पे आपको प्रशिक्षण भी दी जाएगी, इस जिसके लिए यहाँ पे आप आएंगे Website पे। मंत्री ने जो बताई है कि अगर किसी को आइडिया अच्छा होता है, उनको उस आइडिया में अगर काम करने में दिक्कत होती है तो हम उनको प्रशिक्षण दे के भी आगे बढ़ाएंगे। तो इस प्रकार इसका सारा गाइडलाइन था जो कि हमने आपको इस वीडियो में समझाया। आगे की जो भी अपडेट होगी आपके मोबाइल पे ही मिलती रहेगी, तो आप मोबाइल ईमेल को हमेशा विजिट करें। अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छा होता है तो आपका 100% इसमें सिलेक्शन होगा और 10 लाख का जो पैसा है वो दिया जाएगा 10 सालों तक, जो कि बिना ब्याज का रहने वाला है। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया था तो लाइक करिए। साथ ही हमारा जो Website है online update S T M dot in, जिस पे आए और सरकारी योजना में काफ़ी सारी योजनाएं चल रहे हैं जिसका बेनिफिट उठाए, सारी अपडेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। साथ ही Telegram Group से ज्वाइन हो जाइए, वहाँ भी आपको अपडेट मिलता रहेगा। धन्यवाद।